नमस्ते दोस्तों, मैं Shreyas Badiye आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम daily current affairs सीरीज से 19 फरवरी 2024 के Current Affairs को स्टडी करेंगे। यहाँ लिखे गए topics को हम आज के वीडियो में स्टडी करने वाले हैं, जो आपके हर एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। अगर आप इस वीडियो लेक्चर का पीडीएफ चाहते हैं तो मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक Telegram Channel की लिंक छोड़ी हुई है, उस टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन कीजिए और आपको वहाँ डेली पीडीएफ मिलते रहेंगे। अगर आप एमसीक्यू सॉल्व करना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो के एंड तक बना रहना होगा। वहां पे हम आज के लेक्चर्स के डिस्कशंस पे एमसीक्यूज की भी प्रैक्टिस करने वाले हैं। आपको पता है नॉलेज सिर्फ लेना नहीं है, नॉलेज को अप्लाई भी करना है, एमसीक्यू सॉल्व करने की प्रैक्टिस भी डालना है, तभी तो एग्जाम को पास कर पाएंगे ना। तो चलिए आज के वीडियो लेक्चर की शुरुआत करते हैं। सो, आज जो हम 19 फरवरी 2024 का करंट अफेयर पढ़ने वाले हैं उसमें सबसे पहली न्यूज़ मिल रही है Rukhmabai Raut को लेके, और इसका सिलेबस जा रहा है हिस्ट्री में। रिसेंटली हुआ क्या, एक नई बुक आई है on the life of Rukhmabai, जो कि एक चाइल्ड ब्राइड थी। चाइल्ड ब्राइड यानी एक दुल्हन थी जो कि एक बहुत छोटे उम्र की थी पहले, बाद में तो वो आगे जाके एक वुमेन डॉक्टर भी बनी। तो उनके बारे में काफ़ी एक बहुत अच्छा एक बुक आ रही है। तो बैकग्राउंड अगर देखा गया तो ये जो बुक है ये किसने लिखी है, ये बैकग्राउंड इसकी अगर देखें तो ये जो किताब है वो लिखी गई है एकेडमिक और राइटर सुधीर चंद्र ने, और ये क्लेम करते हैं कि एक extraordinary but little known life जो है रिबेल डॉक्टर की वो कैसी होगी, ये चीज़ें यहाँ पे बताई गई है इस लाइफ, इस जो किताब है उसके थ्रू। जो कहीं ना कहीं रुक्माबाई जो थे वो डेयर करती थी, वो चैलेंज करती थी उस वक्त के जो नॉर्म्स थे उनके टाइम के, उन्होंने सभी कुछ पीछे छोड़ के हम कहेंगे कि वो बहुत उन्होंने सोसाइटी में चेंज लाने की कोशिश की। ऐसी थी ये Rukhmabai Raut. तो Rukhmabai Raut के बारे में सबसे पहले जान लेते हैं और इनके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, ये याद रखिएगा, प्री में भी आ सकता है इसके ऊपर क्वेश्चन, मेनली प्री में ही आएगा क्योंकि यहाँ पे आप ये देख रहे हैं कि ये किताब अभी अभी लॉन्च हुई है। तो अबाउट रुक्माबाई अगर देखा गया तो इनका 1864 में बर्थ है। रुक्माबाई जो होता है उनको फॉर्मल एजुकेशन दिया नहीं गया, उनकी शादी करा दी गई 11 साल की उम्र में, और जिनसे शादी कराई उनका नाम था दादाजी भिकाजी, और दादाजी भिकाजी जो थे वो 19 साल के थे। जो ये हम कहेंगे रुक्माबाई जो थी, जैसे पहले सिस्टम चलता था कि ठीक है लड़की थोड़ी बड़े होने तक वो अपने मम्मी के यहाँ या अपने पापा के यहाँ या मदर फादर के ही घर पे रहेगी। तो जो रुक्माबाई थी वो कहीं ना कहीं अपने विडोड मदर के यहाँ रहती थी, उनकी मदर जो थी वो विधवा थी। बाद में उनकी मदर ने शादी कर ली एक असिस्टेंट सर्जन सखाराम अर्जुन राउत से। हम कहेंगे ये जो थे ये उनके स्टेप फादर बन गए रखमाबाई के, क्योंकि उनके मदर ने इनसे शादी कर ली जो कि विधवा थी, विडो थी। दूसरी बात जो रखमाबाई थी उनको कहीं ना कहीं उनके स्टेप फादर ने सपोर्ट किया जब वो उन्होंने ये कहा कि मुझे भीकाजी के साथ नहीं रहना, जिनके साथ मेरी बचपन में शादी करा दी गई, मुझे उनके साथ नहीं रहना है, उनके परिवार के साथ नहीं रहना है।
अब ये जब उन्होंने मना कर दिया तो उनके स्टेप फादर ने सपोर्ट भी किया, उन्होंने बोला ठीक है नहीं रहना तो मत रहिए, हम साथ में रहेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। और इस कारण जो दादाजी भिकाजी थे उन्होंने रुक्माबाई पे केस डाल दी 1885 में। 1885 में जो केस डाली थी वो थी रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स, यानी जो शादी करने के बाद जो राइट्स मिलते हैं पति को वो मुझे वापस मिले, वो मुझे वापस किए जाए, यानी जो मेरी वाइफ है वो मेरे यहाँ पे रहने आनी चाहिए। ऐसी केस जो दादाजी भिकाजी थे उन्होंने डाल दी और ये केस का नाम था भिकाजी वर्सेस रुक्माबाई 1885। अब इस पे हियरिंग आई, जज ने डिक्लेयर किया कि जो रुक्माबाई थी उनकी जब शादी की गई तो वो हेल्पलेस इन्फेंसी में थी, वो तो काफ़ी छोटी थी, तो वो कुछ अपने डिसीजन नहीं ले पा रही थी, इसलिए उनको अब वो बड़ी हो गई है तो उस यंग लेडी को आप कंपेल नहीं कर सकते कि आप अब हमारे साथ रहिए। ये दादाजी रुक्मा दादाजी भिकाजी जो थे उनको कहा गया। फिर दादाजी भिकाजी जो थे उन्होंने अपील कर दी इस जजमेंट के खिलाफ और जो फर्स्ट ऑर्डर जो था इसको ओवर टर्न कर दिया, यानी जो पहले कोर्ट ने फैसला सुनाया गया था उसको बदल दिया गया और कोर्ट ने ऑर्डर किया कि रुक्माबाई जो है उनको अपने पति के साथ रहना पड़ेगा या फिर छः महीने की उनको जेल की सजा दी जाएगी। रुक्माबाई ने ये कहा अब मैं मेरे पति के साथ तो या उसके घर पे तो नहीं रहूंगी क्योंकि ये मेरे मर्जी के खिलाफ है, उससे अच्छा तो मैं इम्प्रिजनमेंट जो है वो फेस करूंगी। और वो छः महीने के लिए उन्होंने कहा कि मैं इम्प्रिजनमेंट चले जाऊंगी। जुलाई 1808 में अगर देखा गया तो एक सेटलमेंट आता है भिकाजी के और हम कहेंगे रुक्माबाई के बीच में। जो भिकाजी थे उनके जो हस्बैंड कहा जाते हैं, सो कॉल्ड हस्बैंड, उन्होंने कहा कि भाई एक सेटलमेंट करते हैं, मैं मेरे क्लेम छोड़ देता हूँ, मैं आपको फोर्स नहीं करूँगा या कोर्ट में नहीं जाऊँगा इसके लिए कि आप मुझसे शादी कर लो, बट आपको मुझे पे करने पड़ेंगे दो हज़ार रुपये, ऐसा रुक्माबाई को उन्होंने कहा। अब ये सब हुआ बाद में और भिकाजी जो है ये फिर दूर हो गए। अल्टीमेटली पब्लिसिटी या डिबेट जो होती है इस केस के कारण जो चलने लगी, ये देखने मिला कि बच्चियों की जो शादी कराई जा रही है हमारे देश में वो अच्छी नहीं है। उनके उनके कहीं ना कहीं उन्हें पूछे बिना ऐसे एज में शादी कर दी जाती है जिसमें उनको समझ भी नहीं होती है। इस कारण इंडिया में एज ऑफ कंसेंट एक्ट भी पास किया गया। एज ऑफ कंसेंट एक्ट 1891 में पास किया गया, जिसमें लड़कियों की जो एज थी वो पहले 10 थी शादी करने की, उसको 12 साल किया गया अक्रॉस ब्रिटिश इंडिया। अब लड़की की शादी होगी तो वो 12 साल के उम्र में। तो देखिए कहीं ना कहीं आज तो आपको 12 साल वैसे बहुत कम लगते हैं हम लोगों को, क्योंकि हमारी सोसाइटी अब काफ़ी आगे बढ़ चुकी है। उस वक्त 12 साल यानी काफ़ी ज़्यादा एज मानी जाती थी शादी के लिए लड़कियों की। बट जो भी हुआ सक्सेस तो मिला, उन्होंने सोसाइटी में कुछ चेंज तो लाने का सोचा। और ये जो करंट अफेयर था रुक्माबाई के बारे में, इसका सोर्स था स्क्रॉल। इसमें याद रखिएगा Rukhmabai Raut और दूसरा याद रखिएगा सुधीर चंद्र जो एक राइटर है इस किताब के। अब हमें अगली न्यूज़ देखने मिल रही है जिसमें इंडिया ने एक असिस्टेंस भेजा है कॉलेरा हिट Zambia को। Zambia करके जो देश है वहाँ पे कॉलेरा बहुत तेज़ी से फैल गया है, और इंडिया ने उन्हें मदद भी की है। ये करंट अफेयर और इसका सिलेबस जाता है, ज्योग्राफी में भी जा सकता है और साइंस में भी जा सकता है। ज्योग्राफी में इसकी लोकेशन पूछी जा सकती है और साइंस में मेडिकल असिस्टेंस को लेके या कॉलेरा को लेके क्वेश्चन आ सकता है। तो सबसे पहले इंडिया जो था उन्होंने सैटरडे को एक मेडिकल और मटेरियल असिस्टेंस भेजा है Zambia को, और Zambia जो है ये एक सदर्न अफ्रीकन कंट्री है। बैकग्राउंड ये कि Zambia जो होती है वहाँ पे आउटब्रेक हो चुका है कॉलरा का, और वहाँ पे पास्ट फ्यू वीक से आपको ये कॉलरा बहुत खतरनाक तेज़ी से बढ़ते हुए दिख रहा है। इस कारण स्कूल्स को भी देश में बंद कर दिया गया है। Zambia जो होता है वो हेल्प मांग रहा है, मेडिकल हेल्प इस सिचुएशन से डील करने के लिए, जिसको उन्होंने कॉलरा इमरजेंसी कहा है। तो चलिए Zambia को इंडिया ने हेल्प कर लिया है तो Zambia के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। Zambia की बात करें तो ये एक लैंडलॉक्ड कंट्री है, यानी यहाँ पे कोई पानी नहीं लगा हुआ है, कोई भी कोस्टल एरिया नहीं है, लैंड लॉक्ड कंट्री है, पूरी तरह लैंड में आती है। क्रॉस रोड्स जो है वो सेंट्रल, सदर्न और ईस्ट अफ्रीका जो है ये यहाँ पे लग के है Zambia को। और अगर Zambia की हम बात करें तो सबसे पहले आपको ये बता दूं कि एक लैंडलॉक कंट्री यहाँ पे बहुत इकोनॉमिक ग्रोथ हुआ है लास्ट डिकेड में, पिछले 10 साल में Zambia ने बहुत अच्छा इकोनॉमिक ग्रोथ किया और अफ्रीका के लार्जेस्ट कॉपर प्रोड्यूसर बन गए after Congo, Democratic Republic of Congo. इससे अब ये सेकंड लार्जेस्ट बन चुकी है कॉन्गो के बाद। और एक विक्टोरिया फॉल जो आपने कहीं वाटरफॉल का नाम सुना होगा, ये वाटरफॉल भी Zambia के बॉर्डर पे है, जहां पे Zambia जिम्बाब्वे के साथ बॉर्डर शेयर करता है। तो ये हो गया Zambia से रिलेटेड ज्योग्राफी में आने वाले क्वेश्चन का पोर्शन। अब हम थोड़ा सा देख लेते हैं कॉलेरा, यानी ये जो पोर्शन है इसमें आपको क्वेश्चन आ सकता है साइंस से। कॉलेरा ये क्या है? कॉलेरा एक बैक्टीरियल डिजीज है जो स्प्रेड होता है खराब पानी से। बैक्टीरियम जो इसको स्प्रेड करता है बैक्टीरिया, उसको विब्रियो कॉलरे कहा जाता है, जिससे कॉलेरा इन्फेक्शन आपको देखने मिलता है। डेडली इफेक्ट जो है इस डिजीज का वो कहीं ना कहीं टॉक्सिन का है, जो बैक्टीरिया प्रोड्यूस, जो ये बैक्टीरिया होता है वो आपके अंदर जाता है और ये प्रोड्यूस करता है, हम कहेंगे टॉक्सिन स्मॉल इंटेस्टाइन में, आपके इंटेस्टाइन में, आपके पेट में जो इंटेस्टाइन होते हैं वहां पे टॉक्सिन जो होता है, इस कारण क्या होता है, टॉक्सिन आने के कारण बॉडी जो होती है वो बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ वाटर सीक्रेट करना छोड़ती है, शुरू, शुरू करती है, यानी पानी छोड़ना शुरू करती है, जिस कारण आपको डायरिया हो जाता है। डायरिया में आपको लूज मोशन जैसा या फिर आपको काफ़ी लिक्विड ऐसे स्टूल आप पास करते हो, तो रैपिड लॉस होता है फ्लूइड्स का और सॉल्ट्स का, इलेक्ट्रोलाइट्स का आपके बॉडी में से। ज़्यादातर लोग जो होते हैं वो कॉलेरा बैक्टीरियम के यानी हम कहेंगे कांटेक्ट में तो आ जाते हैं, उनके अंदर ये चले जाता है, बट तो वो बीमार नहीं पड़ते और उनको पता भी नहीं रहता है कि वो इन्फेक्ट हो चुके हैं, क्योंकि वहाँ पे कोई सिम्टम्स नहीं होते, एसिम्टोमेटिक होते हैं। बट जब भी वो हम कहेंगे स्टूल पास करते हैं, जब भी वो हम कहेंगे कि टॉयलेट जाते हैं, उस टाइम पे 7 से 14 दिन तक कॉलेरा बैक्टीरिया, कॉलेरा बैक्टीरिया जो होता है वो वहाँ पे वो रिलीज करते रहते हैं और इस कारण दूसरे इन्फेक्ट हो सकते हैं ये खराब पानी से, तो उनको दूसरों को कॉलेरा इससे हो सकता है। तो कॉलेरा एक बहुत ही खतरनाक बीमारी है जिससे हमें बचने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो ये था कॉलेरा को लेके, Zambia को लेके करंट अफेयर, और इसका सोर्स था द हिंदू। अब अगला जो हमें करंट अफेयर देखने मिलता है वो है एक अभियान को लेके, जो कि Pradhan Mantri Janjati Adivasi Nyaya Maha Abhiyan, PM JANMAN.
अब इसका सिलेबस जाता है करंट अफेयर में, तो जो सेंसस आया है 2021 का, ये सॉरी जो सेंसस डिले हुआ है 2021 का, वहाँ पे गवर्नमेंट जो होती है वो अटेम्प्ट कर रही है to estimate the total population of particularly vulnerable tribal groups. इसकी पॉपुलेशन जो है वो कितनी है ये देखने की अब गवर्नमेंट कोशिश कर रही है। अब ये पीवीटीजी क्या होते हैं ये आपको सोचना नहीं है, ये हमें आगे पढ़ना ही है, पूरे देश में कितने हैं ये देख रहे हैं। अब बैकग्राउंड ये है कि इन्फॉर्मेशन जो है पॉपुलेशन पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि गवर्नमेंट की एक स्कीम है, एक पैकेज है जो गवर्नमेंट इंप्लीमेंट करना चाहती है, और वो पैकेज है चौबीस हज़ार करोड़ का अंडर पीएम जनमन। तो अंडर पीएम जनमन जो है ये कितने लोगों को मिल सकता है जो पीवीटीजी में आते हैं, तो सबसे पहले देखना होगा कि कितनी पॉपुलेशन है पीवीटीजी में। तो ये देखेंगे पीवीटीजी होते कौन है, उसके पहले ये जनमन के बारे में इंफॉर्मेशन ले लेते हैं। जनमन की अगर बात करें तो जो विजन है अंत्योदय, अंत्योदय यानी हम हर सेक्शन को, जो भी सबसे नीचे जिस सेक्शन को कंसिडर किया जाता है उनका भी हम उदय करेंगे, उनका भी हम विकास करेंगे, डेवलपमेंट करेंगे, यानी last person at the last mile उसका भी यहाँ डेवलपमेंट होगा। ये विजन के साथ पीएम जनमन लॉन्च किया गया है सोशो इकोनॉमिक वेलफेयर करके of particularly vulnerable tribal groups, that is PVTG, 15 November 2023 को ये लॉन्च किया गया था। पीएम जनमन जो होता है ये 11 इंटरवेंशंस जो है उस पर फोकस करता है नौ मिनिस्ट्रीज के द्वारा, और एम इसका है कि इंप्रूव करना है हमें सोशो इकोनॉमिक कंडीशंस पीवीटीजी की by saturating PVTG households and habitations with basic facilities, यानी वो लोग जहाँ भी रहते हैं, उनके जो भी घर है या उनके रहने के जो भी लोकेशन है, वहाँ पे हमें उसे बेसिक फैसिलिटीज तो भी देनी है, जैसे उनको सेफ हाउसिंग देना है, साफ सुथरा ड्रिंकिंग वाटर देना है, सैनिटेशन अच्छे देना है, एक तरह से एजुकेशन हमें उन तक प्रोवाइड करना है, हेल्थ प्रोवाइड करना है, nutrition, electricity, road, telecom connectivity, sustainable livelihood opportunity, ये सब हमें उन्हें पहुंचाना है पीएम जनमन के थ्रू। तो ये है पीएम जनमन। अब ये किसको पहुंचाना है, तो ये पहुंचाना है पीवीटीजी को। तो अब देख लेते हैं ये पीवीटीजी होते कौन है। तो ये जो पीवीटीजी होते हैं इनको सब क्लासिफिकेशन है शेड्यूल्ड ट्राइब करके, who are most vulnerable in certain parameters than other scheduled tribe community. Under तो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल्ड ट्राइब्स ही आते हैं पीवीटीजी, है ना। तो पीवीटीजी जो होंगे ये इनका फुल फॉर्म आपको यहाँ पे पता ही है, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स, ये अच्छे से याद रखिएगा नाम। अब ये पीवीटीजी जो होते हैं ये शेड्यूल्ड ट्राइब्स के ही अंडर आते हैं। इन 1973 देबार कमीशन जो होती है, they created primitive tribal groups PTG. अब सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया, ये आते एसटी में ही है पीवीटीजी, बट ये बाकी शेड्यूल्ड ट्राइब कम्युनिटी से भी कुछ पैरामीटर्स में काफी नीचे देखने मिलते हैं, यानी इनकी हालत जो है वो काफी अच्छी नहीं देखने मिल रही। 1973 में धेबार कमीशन जो होता है उन्होंने तो पीटीजी बनाया था, that is primitive tribal group, एक सेपरेट कैटेगरी बनाई थी जो लेस डेवलप होते हैं बाकी ट्राइबल ग्रुप से। 2006 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है उन्होंने पीटीजी को पीवीटीजी ऐसा रीनेम किया है, तो वो कुछ नहीं पीटीजी ही है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो होती है कुछ क्राइटेरिया देखती है कि पीवीटीजी कौन होगा। पीवीटीजी बनने के लिए जो पहला क्राइटेरिया देखा जाता है वो pre agricultural level of technology, वो कौन सी टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं।
आज जो टेक्नोलॉजी है अगर वो उसका यूज़ नहीं कर रहे, वो आज भी पुराने टेक्नोलॉजी पे डिपेंडेंट है, तो उनके एग्रीकल्चर में ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं होगा, इस कारण वो आगे नहीं बढ़े हैं, तो ये वो लोग रहेंगे। दूसरा, लो लेवल ऑफ लिटरेसी, ये ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते। तीसरा, काफ़ी गरीब होते हैं, इकोनॉमिकली काफ़ी बैकवर्ड होते हैं। और चौथा, एक स्टैग्नेंट पॉपुलेशन है, डिक्लाइनिंग पॉपुलेशन, इनकी पॉपुलेशन दिन ब दिन कम हो रही है। आपको ये बता दूं, there are total 75 PVTGs in India. तो यहाँ तक हमें क्या पहुँचाना है, यहाँ तक हमें पीएम जनमन पहुँचाना है। तो ये स्पेशली पीवीटीजी के लिए, तो पीवीटीजी कौन है अच्छे से याद रखिएगा। और ये जो करंट अफेयर था इसका सोर्स था द हिंदू। अगला जो करंट अफेयर हमें देखने मिल रहा है वो है यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन को लेके, यानी EFTA को लेके। जी हाँ, EFTA, सही सुना आपने। EFTA पे आपको बिल्कुल क्वेश्चन आ सकता है, इसमें मेंबर कंट्रीज पे पूछा जा सकता है, इशू जो है वो पूछा जा सकता है। इसका सिलेबस जो आता है वो करंट इवेंट में जाएगा, कंटेक्स्ट क्या है या आईआर में भी जा सकता है, इंटरनेशनल रिलेशन में। रिसेंटली इंडिया ने रिजेक्ट कर दिया डिमांड चार यूरोपियन नेशन की फ्री ट्रेड एसोसिएशंस के, जो चार नेशन है EFTA के, वो किस चीज़ के लिए, डेटा एक्सक्लूसिविटी के लिए। अब डेटा एक्सक्लूसिविटी एक प्रोविजन वहां डाला गया है, वो क्या है ये भी आपको पता चलेगा। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, ये जितने भी नेशन रहेंगे EFTA में वो फ्रीली ट्रेड करेंगे एक दूसरे के साथ, उनको कोई भी यहाँ पे रुकावट नहीं जाती है, बट यहाँ पे डेटा एक्सक्लूसिविटी रखा गया है एक प्रोविजन, और इसीलिए इंडिया ने रिजेक्ट कर दी है डिमांड। अब सबसे पहले क्या होता है बैकग्राउंड, अगर डेटा एक्सक्लूसिविटी प्रोविजन आ जाता है तो जो जेनेरिक ड्रग प्रोड्यूसर है, यानी जो भी जेनेरिक ड्रग बना रहे हैं जो भी देश में, वो लोगों को डेटा नहीं मिलेगा प्री क्लिनिकल टेस्ट और क्लिनिकल ट्रायल्स के, जो पहले के पेटेंट होल्डर ले चुके हैं, यानी उनको फिर से डेटा लेते बैठना पड़ेगा कि क्या है क्या नहीं, ये पूरा डेटा एक्सक्लूसिविटी कर दिया जाएगा। यानी यहाँ पे बार होगा आपको कि आप अब प्री क्लिनिकल टेस्ट और क्लिनिकल ट्रायल्स का डेटा यूज नहीं कर सकते, इसके पहले जो भी पेटेंट होल्डर थे उनका। तो इंडिया और EFTA जो होता है ये काफ़ी टाइम से नेगोशिएट कर रहा है trade and economic partnership agreement. 2008 से यहाँ पे ट्रेड चलाए जा रहे हैं, बट ये जो चीज़ है ये यहाँ पे इंडिया ने मना कर दी है। तो यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन क्या है ये देख लेते हैं। जो यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन है वो कि रीजनल ट्रेड है, ऑर्गेनाइजेशन है, फ्री ट्रेड एरिया है, जिसमें चार यूरोपियन स्टेट्स आते हैं या नेशन आते हैं। पहला है आइसलैंड, दूसरा है Liechtenstein, third one is Norway and fourth is Switzerland. ये जितने भी देश है ये यूरोपियन यूनियन का पार्ट नहीं है, बट ये लोग एक सिंगल मार्केट करके काम कर रहे हैं और शेंजन एरिया जो है यहाँ पे ये लोग काम करते हैं। तो ये जो शेंजन एरिया है ये एक, एक हम कहेंगे कि एक प्रोजेक्ट है जो कि यूरोप में चलाया जाता है। तो ये जितने भी चार देश है ये मिलके काम कर रहे हैं फ्री ट्रेड के ऊपर। EFTA जो होता है इसको एस्टेब्लिश 1960 में ही किया गया था, अल्टरनेट ट्रेड ब्लॉक का, क्योंकि अगर देखोगे तो ऐसे यहाँ पे यूरोपियन स्टेट्स जुड़े थे जो कहीं ना कहीं यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी को ज्वाइन, कम्युनिटी को ज्वाइन नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि हम कहेंगे कि या फिर हम कहेंगे कि यूरोपियन यूनियन को ज्वाइन नहीं कर पा रहे थे। यूरोपियन यूनियन के पहले था एक, यूरोपियन यूनियन को तो ये लोग ज्वाइन कर पाएंगे, बट उसके पहले जो था ईईसी, उसको ये लोग ज्वाइन नहीं कर पा रहे थे।
या फिर वो चाहते थे नहीं थे कि इसको ज्वाइन करें, इसलिए इन लोगों ने अपना सेपरेट ग्रुप बनाया था ट्रेड के लिए। EFTA जो था इसको साइन किया गया एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करके बहुत सारे देशों के बीच में अराउंड द वर्ल्ड, एंड यहाँ पे कॉपरेट भी करता है ये यूरोपियन यूनियन के साथ काफ़ी सारी पॉलिसी एरियाज को लेके, यूरोपियन इकोनॉमिक एरिया एग्रीमेंट बना के इन सब के साथ, तो ये सब मिलके काम कर रहे हैं। EFTA जो इसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। तो ये देश जो है ये आपस में फ्री ट्रेड चलाते हैं और ये न्यूज़ में रहे क्योंकि इंडिया ने मना कर दिया। अब यहाँ पे कौन सा क्या मना किया है, तो डेटा एक्सक्लूसिविटी को यहाँ पे इंडिया ने रिजेक्ट किया है। तो हम कहेंगे कि हिंदू बिजनेस लाइन में ये न्यूज़ आई थी EFTA को लेके। चलिए अब आगे का Current Affairs देखते हैं और आगे आपको देखने मिल रहा है partial nuclear test ban. अब यहाँ पे अगला जो Current Affairs है PTBT उसको कहा जाता है और इसका सिलेबस जाता है साइंस में। मल्टीपल रिपोर्ट्स आई है इस हफ्ते जिसमें ये कहा है कि रशिया जो होता है वो स्पेस बेस्ड न्यूक्लियर वेपन में काफ़ी आगे बढ़ रहा है और वो ये एम कर रहा है कि वो बाकी सैटेलाइट्स को डिस्ट्रॉय कर देगा, सिविलियंस को भी डिस्ट्रॉय करेगा और मिलिट्री को भी डिस्ट्रॉय कर देगा। ये यहाँ पे कहा जा रहा है। बैकग्राउंड ये है कि अगर रशिया जो होता है were to develop and deploy such weapon, अगर रशिया को ऐसे वेपन्स डेवलप करना है, डिप्लॉय करना है, तो उसको OUTER SPACE TREATY जो होता है उसको वॉयलेट करना पड़ेगा, वो वॉयलेट कर देगा। और partial nuclear test ban treaty को भी 1963 में जो साइन कर दी गई थी उसको ये वॉयलेट करके ही कर पाएगा, क्योंकि ये जो ट्रीटी है ये प्रोहिबिट करती है न्यूक्लियर एक्सप्लोजन को स्पेस में। तो स्पेस में जाके आप न्यूक्लियर एक्सप्लोजन नहीं कर पाते थे और रशिया जो उन्होंने पहले दोनों ट्रीटी को साइन किया हुआ है। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि PTBT जो है ये क्या है, तो ये सबसे पहले हमें देखना होगा। उसके बाद हम OUTER SPACE TREATY को भी पढ़ेंगे, आपको टेंशन नहीं लेना है, हम दोनों चीज़ें पढ़ेंगे। तो ये जो partial nuclear test ban treaty, आपको पता चल रहा है पार्शियली क्या बैन किया जा रहा है, न्यूक्लियर टेस्ट को बैन किया जा रहा है, ऐसी एक ट्रीटी है। तो ये जो पीटीडीटी, PTBT है ये 1963 की एक इंटरनेशनल ट्रीटी है जो प्रोहिबिट करती है न्यूक्लियर वेपन टेस्ट एटमॉस्फेयर में, यानी आप आउटर स्पेस में जाके या पानी में के अंदर जाके न्यूक्लियर टेस्ट नहीं कर सकते। ट्रीटी को 1963 में साइन किया था यूएस ने, सोवियत यूनियन ने और यूनाइटेड किंगडम में, और इसमें 126 पार्टीज थ्री पार्टीज है 2024 तक। ट्रीटी का एम यही है कि रेडियो एक्टिव जो भी फॉलआउट्स है न्यूक्लियर टेस्ट के कारण जो होते हैं उन्हें रोकना, उन्हें कम करना, ये बहुत इफेक्टिव रहेंगे हम सबके लिए, एनवायरनमेंट के लिए भी, और प्रिवेंट करना जो भी एस्केलेशन है न्यूक्लियर आर्म्स रेस का। लोगों में न्यूक्लियर आर्म रेस जो चल रही ना कि मैं ज़्यादा न्यूक्लियर बनाऊंगा, मैं ज़्यादा बनाऊंगा, तो ये चीज़ पे थोड़ा ब्रेक लग जाए, इसके लिए काम करते हैं। ये जो ट्रीटी होती है ये बैन नहीं करते अंडरग्राउंड न्यूक्लियर टेस्ट को, ये कंटिन्यू आप कर सकते हो। न्यूक्लियर पावर्स और अदर कंट्रीज जो होती है ये करते ही रहती है अंडरग्राउंड न्यूक्लियर टेस्ट। तो नीचे के नीचे करते हैं, सिर्फ आपको एटमॉस्फेयर में यानी स्पेस में और दूसरा पानी में करना अलाउ नहीं है। इंडिया का स्टैंड इसमें क्या रहा है, इंडिया PTBT की पार्टी तो नहीं है। सबसे पहले इंडिया ने साइन नहीं किया है, उन्होंने पहले रिफ्यूज कर दिया था कि हम इसे साइन नहीं कर सकते, क्योंकि उनका ये कहना था it discriminated against non nuclear weapon states and did not address the issue of nuclear disarmament, है ना। तो हम आप लोग तो पहले अपने न्यूक्लियर डेवलपमेंट कर लिए बाकी देशों ने, अब वो साइन कर रहे हैं इस ट्रीटी को, उनके यहाँ तो ऑलरेडी न्यूक्लियर वेपन्स है, अब वो आगे नहीं डेवलप करेंगे, बट हमारे पास तो बिल्कुल ही नहीं है ना, हमको कुछ तो डेवलप करना पड़ेगा, अदरवाइज हमें आपसे खतरा रहेगा। इस बेसिस पे इंडिया ने तो इसको पहले रिजेक्ट कर दिया था। और यहाँ पे उन्होंने कहा कि यहाँ ये भी नहीं लिखा है कि भाई न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट हो गया, यानी जिनके पास ऑलरेडी न्यूक्लियर से उन्हें अपने न्यूक्लियर बंद करने पड़ेंगे, उनको अपने न्यूक्लियर वेपन्स जो है उसको खत्म करना पड़ेगा। तो फिर हम लोग इसको क्यों साइन करें, क्योंकि आपके पास तो ऑलरेडी है। इंडिया ने रिफ्यूज किया था to sign comprehensive nuclear test ban treaty CTBT which is a successor of PTBT। उसके बाद उसके बाद क्या आया, उसके बाद CTBT आया। PTBT के बाद वो भी इंडिया ने कहा हम ये भी साइन नहीं करेंगे। ये जो CTBT था ये बैन करता है पूरे न्यूक्लियर एक्सप्लोजन, जिसमें अंडरग्राउंड टेस्ट भी होते हैं, सिविलियन मिलिट्री पर्पज के लिए ये सब नहीं यूज किए जाएंगे। इंडिया ने आर्ग्यू किया कि जो CTBT है वो यूनिवर्सल नहीं है, वेरीफाइबल नहीं है, ये नॉन डिस्क्रिमिनेटरी नहीं है, इसमें भी डिस्क्रिमिनेशन चलता है, कुछ देशों की ज़्यादा यहाँ चल रही है, हम लोगों की नहीं चलने देंगे वो, और ये कोई सिक्योरिटी कंसर्न्स जो इंडिया के उसको भी कहीं ना कहीं सॉल्व नहीं कर रहा है। हम लोगों के सिक्योरिटी कंसर्न्स है, हम लोगों को न्यूक्लियर अपने पास रखने पड़ेंगे। हमें इतना भरोसा है कि हम दूसरों पे अटैक नहीं करेंगे, बट दूसरों पे भरोसा नहीं है कि वो हम पे अटैक करेंगे कि नहीं। तो उन्होंने अगर हम पे अटैक कर दिया तो हमें तो सेफ रहना पड़ेगा ना, तो हमें तो अपने न्यूक्लियर डेवलप करना पड़ेगा। इंडिया जो होता है अपने सॉवरेन राइट्स जो है उसे कहीं ना कहीं मेंटेन कर रहा है कि वो न्यूक्लियर टेस्ट जो होगा वो खुद से करता रहेगा अपने नेशनल सिक्योरिटी के लिए, और वो ऐसे किसी भी ट्रीटी को ज्वाइन नहीं करेगा। तो इस तरह से हम कहेंगे रशिया के कारण ये PTBT जो है ये न्यूज़ में आ गया, और आउटर स्पेस भी न्यूज़ में आया ट्रीटी, वो भी हम अभी देखने वाले हैं। तो ये जो पहला PTBT था इसका सोर्स था यूनाइटेड नेशंस। अब हम आगे जो देखने वाले हैं वो है OUTER SPACE TREATY, और इसका सिलेबस जाता है साइंस में। जैसे मैंने बताया कि रशिया जो कर रहा है उसके कारण OUTER SPACE TREATY भी न्यूज़ में रही है, और मैंने ये दोनों भी चीज़ें, ये कंटेक्स्ट और ये सिलेबस जो है ये दोनों भी मैंने आपको बता दिया। अब हम डायरेक्टली देखते हैं ये OUTER SPACE TREATY है क्या। OUTER SPACE TREATY जो है ये एक मल्टीलैटरल ट्रीटी है जो कि इंटरनेशनल स्पेस लॉ के बेसिस पे बनाई गई है, पूरे वर्ल्ड में जो स्पेस के लॉ चलेंगे उस पर। इसको 1967 में साइन किया था यूनाइटेड स्टेट्स ने, सोवियत यूनियन ने, यूनाइटेड किंगडम में, और इसमें 2024 तक बात करें तो 114 पार्टी है। ये जो ट्रीटी होती है ये प्रोहिबिट करती है कि आप न्यूक्लियर वेपन्स या बाकी वेपन्स जो मास डिस्ट्रक्शन कर, कर सकते हैं उनको स्पेस में रखने से प्रोहिबिट करती है, उसको आप स्पेस में नहीं रख सकते।
और वो लिमिट भी रखती है कि आप मून को यूज़ करें, यूज़ ऑफ द मून और अदर सेलेस्टियल बॉडीज, है ना। अगर आप इनको यूज़ करना है मून को या बाकी सेलेस्टियल बॉडीज को, तो आप उसको पीसफुल पर्पस के लिए यूज़ कर सकते हैं, वॉर के लिए यूज़ नहीं कर सकते। ट्रीटी जो होती है वो एस्टेब्लिश करती है कि जो आउटर स्पेस है वो कॉमन हेरिटेज है सभी ह्यूमन काइंड का, सभी इंसानों के लिए वो है, और कोई भी जो देश है उसका सोवरेनिटी इसके ऊपर नहीं है। आउटर स्पेस सबकी है, कोई एक का अधिकार नहीं है। जो ये ट्रीटी है इसका एम है टू प्रमोट एक्सप्लोरेशन, एक्सप्लोरेशन करना, आउटर स्पेस में जाके आप एक्सप्लोर कर सकते हो, बेनिफिट कर सकते हो, हर देश के लिए आप काम कर सकते हो, और कॉन्फ्लिक्ट को आपको रोकना है, आर्म रेस स्पेस में नहीं चलानी है। इंडिया जो होता है इसका पा-, पा-, पार्टी बना है, इंडिया ने साइन किया आउटर स्पेस ट्रीटी को जनवरी 18 1982 को। इंडिया ने साइन किया इस ट्रीटी को 3 मार्च 1967 को, आ, बाद में हम कहें पहले भी, और उसके बाद एक और ट्रीटी साइन की। यहाँ पे तो इंडिया इसकी पार्टी बना और बाद में उन्होंने ट्रीटी भी साइन की इंडिया ने। बट मैंने आपको बताया, but it took about 15 years to complete the ratification process, इसलिए फिर यहाँ तक का टाइम लगा यहाँ तक जाने में। तो इंडिया ने साइन तो पहले कर लिया था, उसके बाद इंडिया पार्टी बनी, क्योंकि इंडिया को ये रेटिफाई करने के लिए थोड़ा टाइम लगा, इंडिया को भी सोचना पड़ेगा उनको क्या करना है क्या नहीं। इंडिया जो होता है ये पार्टी है एक मून ट्रीटी का भी, जो आगे हम कहेंगे कि एक्सप्लोरेशन आपको करने का मौका देते हैं, बट हर चीज़ का एक्सप्लोरेशन नहीं करना है। आप मून का और अदर नेचुरल रिसोर्सेज का यूज़ कर सकते हो, बट एक लिमिटेड मैनर में। उसका भी इंडिया हम कहेंगे कि पार्टी है, यानी इंडिया ने उसे भी ज्वाइन किया। तो इंडिया काफ़ी पीसफुल एक देश है। तो आउटर स्पेस ट्रीटी भी न्यूज़ में रहा और इसका जो सोर्स था वो था द हिंदू। अब बारी आज के प्रैक्टिस एमसीक्यू को सॉल्व करने की। जितने भी लोग यहाँ पे प्रैक्टिस एमसीक्यू को सॉल्व कर रहे हैं वो लोगों ने प्रैक्टिस एमसीक्यू के जो आंसर आपको लग रहे हैं सही, उसको कमेंट सेक्शन में लिखना है। मैं हर रोज कमेंट सेक्शन को चेक करता हूँ और मुझे पता है जो जो लोग आंसर कर रहे हैं वो सीरियसली पढ़ रहे हैं। मैं उनके नाम भी पढ़ता हूँ और मैं उन सबको जानता हूँ कि वो कितने सीरियसली पढ़ने लगे हैं सब लोग। तो आपका सीरियसनेस पता चलेगा जब आप कमेंट सेक्शन में आंसर देने की कोशिश करोगे, क्योंकि आंसर किए बिना नॉलेज अप्लाई करना कोई है ही नहीं, सिर्फ पढ़ के कोई मतलब ही नहीं जब तक आप अप्लाई ना करो। तो पहला क्वेश्चन है, सुनिए और इसका आंसर कमेंट सेक्शन में लिखिए। तो सबसे पहला है कंसिडर द फॉलोइंग कंट्रीज। पहला है Iceland, second is France, third जो है वो लिक्स्ट-, अ, हाँ, लिक्टेंस्टाइन है, और चौथा जो है वो है नॉर्वे, पांचवा है जर्मनी, सिक्स्थ इज स्विट्जरलैंड। इसमें से कितने देश यूरोपियन फ्री ट्रेड EFTA के मेंबर्स हैं? Only one, only two, only three, only four या ओनली फाइव। दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन है with reference to outer space treaty. आपको कुछ ऑप्शंस देखने हैं। पहला आउटर स्पेस ट्रीटी जो एक मल्टीलैटरल ट्रीटी है जो इंटरनेशनल स्पेस लॉ के बेसिस पे बनाई गई है। दूसरा ट्रीटी प्रोहिबिट करती है कि आप न्यूक्लियर वेपन्स का प्लेसमेंट नहीं या बाकी न्यू, बाकी वेपन्स का मास डिस्ट्रक्शन नहीं वाले आउटर स्पेस में नहीं रख सकते। इंडिया इसकी पार्टी बनती है 2020 थ्री में। कितने स्टेटमेंट्स यहाँ करेक्ट है? Only one, only two, all three या फिर नन। क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर चलते हैं। जो क्वेश्चन नंबर थ्री है वो है which among the following international treaty is is India a member of. पहला OUTER SPACE TREATY, दूसरा है PTBT, तीसरा है CTBT और चौथा है non proliferation nuclear weapons. India इसमें से आ, हम कहेंगे कौन से ट्रीटी का मेंबर है। तो ये रहे तीन क्वेश्चन। अब बारी है कि कल पूछे हुए क्वेश्चंस के आंसर करने की। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन नंबर वन था उसका सही आंसर है ए, टू का है डी और सी का है बी। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो उन्हें लाइक जरूर करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको रेगुलरली मिलते रहे। अगर आप और अपडेट्स चाहते हैं तो आप फेसबुक पेजेस जो है मेरे उनको भी फॉलो और लाइक कर सकते हैं, Shreyas Badiye, Shreyas Badiye इंटरप्रिटेशन। अगर आप मुझसे कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, कोई भी डाउट पूछना चाहते हैं तो आप मुझे डायरेक्ट मैसेज के थ्रू इंस्टाग्राम पे भी पूछ सकते हैं। मुझे फॉलो कीजिए Shreyas Badiye the peace lover पर, आपको आपके सवालों के जवाब भी मिलते रहेंगे। उसी के साथ साथ अगर आप मुझे मेल करना चाहें तो Shreyas Badiye at the rate Gmail dot com पे आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। और अगर आप और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहते हैं तो आप मेरे एकेडमी श्रेयस आई ए एस एकेडमी के जो अकाउंट है इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे, वहाँ भी उसे फॉलो करके मुझे सपोर्ट दिखा सकते हैं। मेरे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much for being here. Take care and have a very good day.